Hello everyone, hope you all are doing well. तो जी आज मैं आप लोगों के साथ लेकर आई हूँ एक बड़ा ही ज़बरदस्त सा रिव्यू। अगर आप लोगों ने मुझे Instagram पे फॉलो किया हुआ है तो तकरीबन डेढ़ से दो मंथ पहले मैंने एक स्टोरी शेयर की थी कि मैं यूज़ कर रही हूँ SL-Basics का एंटी एक्नी सीरम, जिसका रिव्यू करूँगी मैं अच्छी तरह से उसे यूज़ करने के बाद। तो आज ही मैं लेकर आई हूँ SL-Basics का ये सीरम और इसका करेंगे हम रिव्यू। तो ये जी SL-Basics यानी शाइस्ता लोधी का ब्रांड है जो कि जिसका मैंने एंटी एक्नी सीरम किया था ऑर्डर। तो हम इसको करेंगे रिव्यू। आपने पूरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। इसका फुल डिटेल्ड रिव्यू मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, each and everything. So as we all know कि शाइस्ता लोधी की स्किन के तो हम सब बहुत ही बड़े फ़ैन हैं। इतनी खूबसूरत स्किन, इतनी खूबसूरत सेलिब्रिटी, तो उनका अगर ब्रांड हो और वो दे एंटी एक्नी सीरम तो कोई कैसे ना मंगवाए। तो बस जी शाइस्ता लोधी की स्किन को देखते हुए मैंने भी सोचा कि मैं उनका एंटी एक्नी सीरम मंगवाती हूँ और उसे यूज़ करती हूँ ताकि मुझे मेरी स्किन भी हो जाए शाइस्ता लोधी जैसी। तो जी बत-, मैं आपको बताती हूँ कि क्या इसने सच्ची मेरी स्किन को शाइस्ता लोधी की स्किन जैसा किया है या नहीं। तो रिव्यू की बात तो हम करेंगे बाद में, सबसे पहले हम लोग इसकी डिटेल्स वगैरह को देख लेते हैं, सारी चीज़ों को कवर अप कर लेते हैं, एंड पे करेंगे हम लोग रिव्यू की बात। तो सबसे पहले जी इसकी अगर हम लोग बॉटल देखें तो ये थोड़ी कलर्ड बॉटल है इस तरह की, ठीक है। इस बॉटल के ऊपर अगर हम लोग पढ़ें तो सबसे पहले जो लिखा हुआ है वो है anti acne serum, a clarifying solution for blem and for blemish free skin. That means blemish free skin का मतलब होता है दाग धब्बों से बिल्कुल साफ सुथरी स्किन, के मतलब ये आप लोगों की स्किन को इतना क्लियर कर देगी कि कोई दाग धब्बा तक नहीं बचेगा, ठीक है जी। उसके बाद अगर हम बैक साइड की बात करें तो बैक साइड पे इंग्रेडिएंट्स और यूज़ किस तरह से करना है उसकी सारी डायरेक्शंस दी गई हैं। तो सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स पढ़ लेते हैं, मैं पास कर देती हूँ ताकि आप लोगों को इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से नज़र आ जाए, ठीक है जी। ये हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है मार्गोसा। मार्गोसा का मतलब होता है नीम। नीम से तो हम लोग सब लोग अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं कि नीम जो है वो कॉमनली अवेलेबल है पाकिस्तान में, उसको मार्गोसा भी कहा जाता है। तो नीम के जो फ़ायदे हैं हमारी स्किन के लिए वो हम सभी जानते हैं। नीम जो है वो हमारी एक एंटीसेप्टिक के तौर पर काम करता है हमारी स्किन के लिए। तो उसके अलावा ये क्या करता है, हमारी स्किन को बहुत क्लियर कर देता है, हमारे ऑयल को बैलेंस करता है, वाउंड्स जो होते हैं, कोई ज़ख़म वगैरह होते हैं हमारी स्किन पे, उसको भी हील करता है। उसके अलावा कोलेजन को, कोलेजन फॉर्मुलेशन को बढ़ाता है और उसके अलावा हमारे जो एक्नी के स्कार्स वगैरह होते हैं वो भी ख़त्म करता है।
अच्छा जी, उसके बाद सेकंड जो है हमारे पास ingredient that is aloe vera. और एलोवेरा के फ़ायदे स्किन के लिए मुझे नहीं लगता कि कोई इंसान ऐसा होगा कि ना जानता हो। एलोवेरा मुझे लगता है इस दुनिया का बेस्ट इंग्रेडिएंट है हमारी स्किन पर वर्क करने के लिए। हमारी स्किन को ब्राइटन अप करता है, पोर्स को बंद करता है, हमारी स्किन के मार्क, एक्नी मार्क्स वगैरह को चीज़ों को ख़त्म करता है। उसके बाद थर्ड जो इंग्रेडिएंट है that is saffron. Saffron जो है इसका भी हम सबको पता है, ये हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, हीलिंग प्रोसेस को हेल्प आउट करता है। उसके अलावा हमारे कम्प्लेक्शन को बहुत ब्राइटन अप करता है, चाहे हम उसको स्किन के ऊपर लगा लें, चाहे उसको हम लोग दूध वगैरह में किसी चीज़ में डाल के यूज़ कर लें, दोनों तरह से ही हमारे लिए बहुत अच्छी तरह से वर्कआउट करता है। तो चलते हैं जी नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की तरफ, that is babchi seeds. ठीक है जी, बाबची सीड्स जो हैं ये भी हमारी स्किन के लिए, हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा काम करती हैं। अगर स्किन पे यूजेज की बात करें ना तो ये हमारी पिगमेंटेशन को रिमूव करता है, रिड्यूस कर देता है पिगमेंटेशन को। उसके अलावा कोलेजन को बूस्टअप कर देता है। उसके अलावा ये जो बाबची सीड्स होते हैं ना बेसिकली ये रेटिनॉइल की तरह काम करते हैं कि जैसे रेटिनॉइल हमारी स्किन पे वर्क करता है ना, बाबची सीड्स भी सेम उसी तरह से वर्क करते हैं। उसके अलावा ये रिंकल्स वगैरह को जो है वो कम कर देता है हमारी स्किन पे। और उसके अलावा जो यूवी रेज की डैमेज होती है उसको रिड्यूस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये। तो that means कि ये भी हमारी स्किन के लिए एक बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। So the next ingredient is alkanet root. ठीक है जी, ये एक जड़ी बूटी है, ये हमारी स्किन पर जब यूज़ होती है तो ये डिटॉक्सीफाई कर देती है हमारी स्किन को, साफ़ सुथरा कर देती है, उसके अंदर से सारी डर्ट वगैरह को रिमूव करती है, हमारे जो ज़ख़म होते हैं, निशान होते हैं, उनको भरने में मदद करती है। उसके अलावा जो एक्नी से इचिंग होती है उसके अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करती है और हमारी स्किन की ड्राइनेस को, एक्नी को, डेंड्रफ को ख़त्म करने में एक बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। और सबसे एंड पे लास्ट जो इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ किया गया है वो है हल्दी। तो हल्दी के फ़ायदे तो हम सभी जानते हैं कि हल्दी हमारी स्किन को ब्राइटन अप करती है, हमारी स्किन से ऑयल को ख़त्म करती है, हमारे पोर्स को क्लीन करती है, रिंकल्स वगैरह को ख़त्म करती है और हर चीज़ के लिए हमारी स्किन पे बहुत अच्छा वर्क करती है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट जो हैं वो इसमें यूज़ किए गए हैं जो कि बहुत ही कमाल इंग्रेडिएंट हैं। ठीक है जी, तो अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि क्या इन सारे इंग्रेडिएंट्स का जो मिक्सचर इस बॉटल में दिया गया है, क्या उसने एक्चुअली उस तरह वर्क किया है जिस तरह से इंग्रेडिएंट्स को करना चाहिए था या फिर नहीं। लेकिन उससे पहले हम लोग देख लेते हैं डायरेक्शंस के डायरेक्शंस में इसे यूज़ करने का क्या तरीका बताया गया है। तो यूज़ करने के लिए इन्होंने कहा है कि इसके फोर टू सिक्स ड्रॉप्स जो हैं वो आप लोगों ने क्लियर स्किन के ऊपर अप्लाई करने हैं twice a day, that means दिन में दो दफ़ा।
उसके बाद ही आप लोगों ने क्या करना है कि इसको सन ब्लॉक के साथ ही यूज़ करना है, शेक करना है यूज़ करने से पहले और ठंडी जगह पे इसे रखना है। That's it. ठीक है जी, ये था जो इस बॉटल में इन लोगों ने सीरम के अकॉर्डिंग बताया था। तो तो चलें जी, अब चलते हैं कि मैंने इसको ऑर्डर किया, यूज़ किया, किस तरह का मुझे लगा और क्या मेरा रिव्यू है। तो सबसे पहले जी मैंने इसको ऑर्डर किया था विंटर्स में, मैंने सर्दियों में इसको मंगवाया था कि मेरी एक्नी जो है वो बिल्कुल साफ़ हो जाए। और आप लोगों को ये पता है कि जब भी मैं किसी चीज़ का रिव्यू करती हूँ, मैं सिंगल पर्सन पे यूज़ करके रिव्यू नहीं दे देती। मैंने इसको three different types of skins पे यूज़ किया है। मेरी स्किन बिल्कुल ड्राई है, मेरे हस्बैंड की स्किन बहुत ऑयली है, मेरी सिस्टर और सिस्टर इन लॉ की स्किन कम्बिनेशन है। तो मैंने सब स्किन टाइप्स पे इसको यूज़ करने के बाद आप लोगों के साथ अब रिव्यू शेयर करने आई हूँ। तो जी ये देखें, बॉटल को मैंने कर लिया है ओपन। ओपन करने के बाद ये कुछ इस तरह का रेड कलर का सीरम आपको मिलता है, which is an oil based serum. ये सीरम बेसिकली जो है ये एक ऑयल बेस्ड सीरम है। अगर मैं आपको इसको अपने हाथ पे एक ड्रॉप अप्लाई करके दिखाऊँ ना तो you can see it is very oily. ठीक है, ये आपको नज़र आ रहा होगा कि ये काफ़ी ऑयली सीरम है। तो उसके बाद जी अगर हम लोग, मैं आप लोगों को यहाँ पे इसका टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। ये देखें, काफ़ी ऑयली सीरम है, रेड कलर का इसमें आ रहा है थोड़ा कलर, जो कि I guess saffron की वजह से और उसके अलावा अल्कनेट रूट की वजह से आ रहा होगा, क्योंकि दोनों का कलर जो होता है वो रेड होता है। अच्छा, इसके अलावा ना इसके अंदर कौन से ऑयल्स यूज़ किए गए हैं वो कहीं पे इंग्रेडिएंट जो है वो नहीं बताए गए। सबसे पहली बात ये है कि मुझे सबसे पहले जो कंसर्न था कि ये इतना ऑयली होने की इसकी रीज़न जो है that must be the oils which are which have been used in it, but कहीं पे मेंशन नहीं है ना वेबसाइट पे ना यहाँ पे कहीं कि इसके अंदर ऑयल्स कौन से यूज़ किए गए हैं। अच्छा जी, उसके बाद अगर मैं अगर बात करूँ ना तो जैसे कहा गया है कि ये इसके अंदर जो बाबची सीड्स यूज़ किए गए हैं वो रेटिनॉइल का काम करते हैं, तो that is completely true, क्योंकि रेटिनॉइल की तरह ही ये कुछ वर्क करता है और रेटिनॉइल के जितना ही ये हार्श है। That's why मुझे लगता है कि ये इस दिन में दो दफ़ा यूज़ नहीं करना चाहिए, जबकि इसकी बॉटल पे मेंशन है you can use it twice, but मेरे नज़दीक आपको इसको दिन में एक ही दफ़ा यूज़ करना चाहिए, विच इज़ नाइट टाइम। आप लोग इसको दिन में बिल्कुल यूज़ नहीं ना करें, क्योंकि एक तो ये ऑयल बेस्ड है, उसके अलावा ये जो है ये आपकी स्किन को पील ऑफ करता है, इसकी वजह से आप लोगों को इसको दिन में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलें तो नेक्स्ट पॉइंट ये है कि इस ये इतना हार्श होने की वजह से हम लोग इसको कभी भी सन ब्लॉक के बगैर नहीं यूज़ कर सकते। अगर आप लोग इसको नाइट टाइम में लगा रहे हो तो आपको डे में फुल डे सन ब्लॉक लाजमी यूज़ करना पड़ेगा because of its harshness, क्योंकि ये बहुत हार्श है आपकी स्किन पर। इसकी वजह से अगर आप सन ब्लॉक नहीं यूज़ करोगे तो इचिंग वगैरह हो सकती है, कोई डैमेज हो सकता है। उसके बाद जी नेक्स्ट जो इन लोगों ने पॉइंट दिया था, अगर इनकी वेबसाइट पे हम लोग जाएं तो वहाँ पे पॉइंट इन लोगों ने मेंशन किया है कि ये आपकी स्किन से एक्सेसिव ऑयल को रिमूव कर देता है, आपकी स्किन को क्लियर अप कर देता है, जो कि मेरे नज़दीक कम्प्लीटली फॉल्स है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये जो ऑयल है, ये सीरम है, ये इतना ऑयली होने की वजह से आपकी स्किन के ऑयल को और बाहर निकालता तो है लेकिन अंदर से ख़त्म नहीं करता। इसको यूज़ करने के बाद सारा दिन भी आपकी स्किन जो है वो बार बार ऑयली होती रहती है। इस वजह से मुझे लगता है कि आपकी स्किन को और ऑयली कर देता है। तो ऑयली स्किन वालों के लिए तो ये हंड्रेड परसेंट मेरी तरफ से not recommended कि ऑयली स्किन वाले इसे किसी सूरत भी यूज़ ना करें। ड्राई स्किन वालों के लिए फिर भी ये कुछ बेहतर वर्क कर देता है, लेकिन ऑयली स्किन वालों के लिए कम्प्लीटली नो। उसके बाद जी ये इतना हार्श है तो नॉर्मली सीरम जो है ना, ये इसको लगाने के बाद, जैसे मैंने ये इतना सा ही किया है ना, आप लोग इसको बिल्कुल भी अपनी स्किन पे रब नहीं कर सकते। आप लोगों ने इसको बिल्कुल सॉफ्ट हैंड के साथ बस लगाना है इस तरह से और छोड़ देना है। ये आप लोगों के, अगर आप लोग इसको अपनी स्किन पे मलने लग जाओगे तो ये आप लोगों की स्किन को बहुत डैमेज कर देगा। और अगर आप लोग इसको मले बगैर इस तरह से नॉर्मल सीरम हम लोग छोड़ देते हैं, इसी तरह से छोड़ दोगे तो ये बहुत ऑयली हो जाएगा। ये देखें इस तरह से फुल ऑयल ऐसे लगेगा जैसे आपने कोई तेल अपने मुंह पे लगाया हुआ है। अच्छा जी, अब सबसे मेन चीज़ ये है कि इन लोगों ने इसे इस पे मेंशन किया हुआ है कि keep it at the cool place, ठीक है, कि मतलब ठंडी जगह पे आप लोगों ने इसे रखना है। लेकिन मेरे नज़दीक ये ठंडी जगह पे रखा ही नहीं जा सकता, क्योंकि मैंने इस सीरम को ऑर्डर किया था विंटर्स में, ठीक है, और जब मैंने इसे विंटर में ऑर्डर किया था ना, ये पूरा जमा हुआ था, इतना जमा हुआ था कि मुझे एक दफ़ा लगा था कि ये बॉटल जो है ना, ये शायद खाली ही इन लोगों ने मुझे भेज दी है। इवन मैंने SL-Basics के पेज पे जाके मैसेज भी किया था कि ऑयल जो सीरम है वो तो निकल ही नहीं रहा, इस तरह से मतलब कम्प्लीटली मैंने उन्हें मेंशन किया था सारा कुछ। लेकिन उसके बाद सडनली एक दिन मैंने जब रूम में हीटर चला के इसको रखा तो फिर ये सारा मेल्ट हुआ और ये इस तरह की फॉर्म में आ गया। अगर आप लोगों को नज़र आ रहा होगा तो हाफ बॉटल जो है ना मैंने यूज़ की हुई है, तो इस तरह की फॉर्म में ये फिर आया। अगर ज़रा सा भी मौसम ठंडा होता है या कहीं ठंडी जगह पे हम लोग इसको रखते हैं ना, तो ये फुल जो है ना वो जम जाता है। जम जमने के बाद फिर आप लोग इसको यूज़ नहीं कर सकते, इसको पहले पिघलाओ फिर यूज़ करो। और मेरे ख्याल से जो सीरम्स होते हैं वो बार बार एक सीरम बार बार जम रहा है, पिघल रहा है, जम रहा है, पिघल रहा है, उससे उसका पीएच लेवल, उसके जो फ़ायदे हैं वो सारे चेंज हो जाते हैं। तो मेरे ख्याल से कि ये serum it's a completely no. It is because कि इसके अंदर जो ऑयल्स यूज़ किए गए हैं और वो ऑयल इन लोगों ने मेंशन भी नहीं किए कि कौन सा ऑयल जो है वो हम लोगों ने यूज़ किया है जो कि बार बार इस तरह से जम जाता है। लेकिन खैर सारी ये बातें तो सारी हो गई साइड पे। अब चलते हैं इस पॉइंट की तरफ कि क्या इसको यूज़ करने से एक्नी रिमूव होती है या नहीं। तो जी अगर मैं क्लियर कट सिर्फ एक लाइन की बात कहूँ ना, तो इसको यूज़ करने से कोई एक्नी रिमूव नहीं होती। इवन इसको यूज़ करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपकी स्किन पे, ना ये आपकी स्किन को ब्राइटन अप करता है, ना ये कोई रिंकल्स वगैरह को रिमूव करता है, ना ये एक्नी को रिमूव करता है, कुछ काम नहीं करता। मतलब मैंने इसको रेगुलरली तकरीबन 20 से 25 दिन यूज़ किया है। उसके अलावा मैंने इसको डे ऑफ में भी यूज़ किया है कि कुछ दिन यूज़ कर लिया, कुछ दिन छोड़ दिया, हर तरह से यूज़ करके देखा है। मुझे इसका ए पॉइंट वन परसेंट भी रिज़ल्ट नज़र नहीं आया। अच्छा, उसके बाद मैंने इसके कुछ रिव्यू सुने थे, तो मैंने सुना था कि कुछ लोग कह रहे थे कि अगर आपके एक्नी है ना, तो आपने जस्ट जहाँ पे आपकी एक्नी है ना, मतलब यहाँ पे एक दाना बना है, तो सिर्फ उसी दाने के ऊपर आपने लगाना है, बाकी स्किन पे नहीं लगाना, फिर ये वर्क करेगा। मैंने उस तरह से भी यूज़ करके देखा है, इसने मेरी स्किन पे, मेरे हस्बैंड की स्किन पे, मेरी सिस्टर की स्किन पे, मेरे सिस्टर इन लॉ की स्किन पे, किसी की स्किन पे उस तरह भी वर्क नहीं किया। मतलब ये ऐसी चीज़ है कि आप इसको यूज़ कर रहे हो या नहीं कर रहे, ये कोई फ़ायदा नहीं है। मतलब ये आपकी स्किन को ना कोई बेनिफिट दे रहा है, ना ही आपकी स्किन को कोई जो है वो नुकसान पहुंचा रहा है। तो इसको मेरे ख्याल से अगर कोई ऐसी चीज़ जो आपकी स्किन को फ़ायदा भी नहीं दे रही और नुकसान भी नहीं दे रही, तो पैसे उस पर वेस्ट करने का कोई फ़ायदा ही नहीं बनता। तो मैं जो हूँ, मैं बड़ी डिसअपॉइंट हुई हूँ शाइस्ता लोधी के इस सीरम से, जो कि मैं बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि इस तरह का आएगा। हत्ता कि शाइस्ता लोधी की स्किन देखकर, माशाल्लाह से उनके ग्रूमिंग को देखकर मैं बहुत इम्प्रेस थी और उसके बाद फिर ये सीरम ऑर्डर किया था। लेकिन इस सीरम से हुई हूँ मैं बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट, और मैं नहीं चाहती कि आप लोग भी मेरी तरह डिसअपॉइंट हों, अपने पैसे वेस्ट करें। तो इसलिए मैंने आप लोगों के साथ एक ये ऑनेस्ट रिव्यू शेयर किया है ताकि आप लोग मेरी तरह से स्कैम का शिकार ना हों और आप लोग इस सीरम को ऑर्डर ना करें। इसके अलावा शाइस्ता लोधी के ब्रांड की कोई चीज़ मैंने जो है वो नहीं यूज़ की, इसलिए मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह सकती। अगर आप लोग बाकी कोई चीज़ यूज़ करना चाहते हो तो अपने ऑन पे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस सीरम को प्लीज़ ना यूज़ कीजिएगा। और अगर अगर किसी ने इस सीरम को यूज़ किया है और उसको अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं तो उसने मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में आके बताना है, ताकि मुझे भी तो पता चल सके कि सच्ची में किसी को रिज़ल्ट मिले भी हैं कि नहीं। नहीं तो मैंने जितने रिव्यूज़ देखे हैं, मेरे इर्द गिर्द जितने लोगों ने इसको यूज़ किया है, सब ने यही कहा है इट्स अ कंप्लीट नो। ठीक है जी, तो आप लोगों ने इस छोटी सी बॉटल पे अपना हज़ार रुपया ग्यारह सौ रुपये नहीं वेस्ट करने, आप लोगों ने इसको ऑर्डर नहीं करना। ठीक है, बाकी चीज़ें अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि उनके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है। तो ये था जी मेरा एक छोटा सा बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू। मैंने अपने पैसों से अपनी मर्ज़ी से इसको बाय किया, अपनी मर्ज़ी से इसको यूज़ किया, अपनी मर्ज़ी से इसका रिव्यू कर रही हूँ। तो जी उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाजमी लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिलता रहे और आप लोग मेरे एक रेगुलर जो हैं वो व्यूअर बन जाए। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।